ये तो बहुत बड़े पैमाने पे चल रही थी। अगर ये इलीगल था तो ये इतने बड़े पैमाने पे लागू कैसे हुआ? जब सोचने वाली बात है। अब जब ये लोगों का रोजगार बन गए थे, देखिए मैं खुद ऑटो चलाता हूँ, मानते हैं एक दूसरे काम पे फर्क पड़ता है, लेकिन मैं इस पक्ष में हूँ, जब ये किसी का रोजगार बन जाए तब इसको खत्म करना गलत है। या इसके लिए किसका इंतजार कर रहे थे भाई? ये जब चीजें स्टार्ट हुई थी ये पता इनको तब भी था।
तो ऐसी पेट्रोल वाली मोटरसाइकिल हैं या फिर पेट्रोल से ही चलने वाली स्कूटी हैं। इस पॉलिसी के तहत कम से कम 25 इलेक्ट्रिक वाहन जिस एग्रीगेटर के पास होंगे वो bike taxi चला सकेगा।
दोस्तों अगर आप bike taxi platform like Ola Uber Rapido में वर्क करते हो तो आज की ये वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because bike taxi को लेके रिसेंटली गवर्नमेंट ने एक न्यू रूल लाइव कर दिया है, एक न्यू नियम पारित किया है जिसके थ्रू अब bike taxi राइडर का चालान भी कट सकता है पचास से एक लाख रुपए तक का। तो आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है ऑल bike taxi राइडर्स के लिए, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। स्पेशली मैं अगर बताऊं कि गवर्नमेंट ने जब से bike taxi Ban को लेकर नियम स्टार्ट किए हैं, हर एक सिटी में यहाँ पे रूल लाइव किया है, तब से bike taxi राइडर का बुरा हाल है। एंड अब पेट्रोल व्हीकल को लेके भी यहाँ पे bike taxi में बहुत ही बड़ा यहाँ पे बवाल चल रहा है कि पेट्रोल व्हीकल के थ्रू गवर्नमेंट का कहना है कि पेट्रोल व्हीकल सिटी में बहुत ही ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण फैलाती हैं, जिसके थ्रू पेट्रोल व्हीकल पे भी लगाम लगनी चाहिए। तो इसको लेकर बहुत समय से यहाँ पे चर्चा चल रही थी, गवर्नमेंट भी यहाँ पे इसके ऊपर एक्शन लेने वाली थी, बट अब तक कोई भी एक्शन लाइव नहीं था। बट अब फाइनली Delhi में, स्पेशली Delhi में यहाँ पे पेट्रोल व्हीकल को लेके रोक लगा दी गई है गवर्नमेंट के थ्रू, एक न्यू पॉलिसी लाकर कि अब गवर्नमेंट कहना है कि अब हम पेट्रोल व्हीकल को बंद कर रहे हैं, अगर आपको bike taxi में वर्क करना है तो आप ईवी के थ्रू वर्क कर सकते हो, बट पेट्रोल व्हीकल को से हम वर्क नहीं करने देंगे, और अगर आप वर्क करते मिले तो हम आपका चालान भी काटेंगे, जो चालान पचास से लेके एक लाख रुपए तक का हो सकता है, पचास हज़ार, साठ हज़ार से लेके एक लाख रुपए तक का, ठीक है। अब ऐसे केसेस में हर एक bike taxi राइडर्स के लिए एक अब न्यू चैलेंज है कि अब वो जो अब तक व्हीकल के थ्रू वर्क करते हैं, जो पेट्रोल व्हीकल के थ्रू वर्क करते थे, अब उसका क्या होगा। उससे हम जब तक आप इजीली वर्क कर पा रहे थे या फिर हमें कोई अदर जॉब इस तरह से मिले जिसमें हम फ्रीडम के साथ वर्क कर सके, तो अब उनके सामने एक न्यू क्वेश्चन मार्क है कि किस प्लेटफॉर्म में वो स्विच हो, किस प्लेटफॉर्म में उनको जॉब मिलेगी, क्योंकि अगर bike taxi ने अपना रास्ता क्लोज कर दिया है तो अब यहाँ पे उनके लिए कोई न्यू जॉब फाइंड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा। गवर्नमेंट के थ्रू ये जो पॉलिसी लाई है, ये गवर्नमेंट ने पहले इसका ऐलान कर दिया था, उन्होंने पहले ही कह दिया था कि ईवी आने वाले कल का फ्यूचर होगा, तो ईवी किस तरह से कन्वर्ट हो रही है, किस तरह से पेट्रोल व्हीकल को अपने तरह से हटा रही है, तो वो आपको सब सब साफ कुछ दिखाई दे रहा होगा कि गवर्नमेंट का ये भी मानना है कि अगर हम ईवी व्हीकल के थ्रू राइडर्स को भर्ती करेंगे, ऑनबोर्ड करेंगे, तो ईवी व्हीकल अगर मार्केट में ज़्यादा रहेंगी तो इसके थ्रू यहाँ पे ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण कम से कम होगा। तो अब बताइए, सिर्फ और सिर्फ ये बाइक में ही दिख रहा है, bike taxi में ही दिख रहा है, और किसी व्हीकल में उनको ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण नहीं दिख रहा, ठीक है। अब एक सिस्टम को बदलने से अगर उनको ये चीज़ देखने को मिलती है, अब गवर्नमेंट तो यही कह रही है, अब इसके पीछे का क्या राज है वो तो किसी को नहीं मालूम। तो अब जितने भी राइडर हैं जो अब तक पेट्रोल व्हीकल के थ्रू वर्क कर रहे थे, तो अब आपको बिल्कुल अलर्ट हो जाना है। अगर आपको वर्क करना भी है अभी तक पेट्रोल व्हीकल के थ्रू अगर आप वर्क कर रहे हो चोरी चोरी, तो यहाँ पे आपको ध्यान दे देना है कि अगर आप पकड़े जाते हो Delhi में या फिर उसके आसपास की सिटीज़ में, तो यहाँ पे आपका चालान कट सकता है पचास से साठ हज़ार रुपये, एक लाख रुपए तक का, ठीक है। हो सकता है कहो आप दस हज़ार रुपये देकर आप छूट जाओ, हो सकता है पाँच हज़ार रुपये दे के छूट जाओ, तो बट यहाँ पे रोक लगा दी गई है। और ये जो एक्शन है ये हो सकता है आने वाले समय में बहुत सारी सिटी में देखने को मिले, बट अभी फ़िलहाल ये फाइनल एक्शन गवर्नमेंट ने ले लिया है कि bike taxi में petrol vehicle not allowed and EV के थ्रू आप वर्क कर सकते हो। अगर आप ईवी नहीं परचेस कर पा रहे हो तो यहाँ पे रेंटेड ईवी के थ्रू भी आप ऑनबोर्ड हो सकते हो। तो अगर आप अब न्यू राइडर ज्वाइन करना चाह रहे हो तो अब आपको ईवी व्हीकल का एक ऑप्शन देखने मिलेगा। जब आप ऑनबोर्ड करोगे तो ईवी व्हीकल के थ्रू आप ऑनबोर्ड कर सकते हो। और जितने भी कस्टमर है अगर आप वो ईवी मोड स्विच करेंगे, ईवी मोड सिलेक्ट करेंगे तो उनको ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी। प्लस ईवी व्हीकल में आपको रेट कार्ड अच्छा खासा देखने मिलेगा जो कि कंपनियां आपको प्रोवाइड कर रही हैं। अब ईवी में बहुत सारे राइडर को ये भी प्रॉब्लम थी कि उनको लॉन्ग लॉन्ग डिस्टेंस की अगर राइड मिली और ईवी उनकी बीच में बंद हो गई तो उस कंडीशन में क्या होगा, क्योंकि चार्ज स्टेशन बहुत ही ज़्यादा कम है, तो उस कंडीशन में उसको देखते हुए भी यहाँ पे जो कंपनियां हैं उन्होंने एक चीज़ करी है कि अब आपको कोई भी राइड 20 किलोमीटर के अबव की नहीं मिलेगी, यानी कि 20 किलोमीटर के ऊपर की कोई राइड ही नहीं मिलेगी, जिसके कारण होगा कि, कि आपकी सिटी में ही आप रहोगे और नियर बाई चार्जिंग स्टेशन से अपनी बैटरी चार्ज कर सकते हो। कोई भी अगर इशू हो जाता है तो आप अपने घर में वापस जा सकते हो उस व्हीकल को लेकर, बट यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस की आपको राइड नहीं मिलेगी, 20 किलोमीटर के ऊपर की राइड कोई नहीं मिलेगी। तो ये चीज़ किया गया है। तो जितने भी हमारे राइडर भाई हैं उनसे मैं सिंपली यही कहना चाहूँगा कि भाई चोरी चोरी काम ना करना, क्योंकि भाई पाँच दस हज़ार रुपये कोई कम अमाउंट नहीं होता, बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है। और बहुत सारे राइडर को वो ये भी प्रॉब्लम होगी कि जो अभी रिसेंटली जो तैयार गया दिल्ली दिवाली और दशहरा में, तो उन्होंने नई नई व्हीकल ली है, तो उनको भी प्रॉब्लम होगी कि जिन्होंने पेट्रोल की व्हीकल ली थी तो उनको अभी जैसे उनकी अभी फ़िलहाल ई एम आई तो चली रही होगी, और साथ ही अगर कोई चालान में वो फंस जाते हैं, कोई पुलिस व्हीकल उनकी व्हीकल को जब्त कर लेता है, तो उस कंडीशन में उनके लिए और ज़्यादा ये आ, मामला क्रिएट करेगी। तो इसलिए मैं सबसे कहूँगा कि अगर आप व्हीकल Delhi में रह रहे हो और इन सभी प्लेटफॉर्म में वर्क करते हो तो अभी भाई स्टॉप हो जाओ, अदर कोई जॉब आप ले सकते हो, चाहे चाहे वो आपका जोमेटो स्विगी हो, फूड डिलीवरी सेक्टर में जा सकते हो, porter बोर्जो, इन सभी प्लेटफॉर्म में वर्क कर सकते हो। बट यहाँ पे bike taxi में आप भाई वर्क ना करो क्योंकि पेट्रोल व्हीकल नॉट अलाउड है एंड पकड़े जाते हो तो यहाँ पे चालान कटेगा बहुत ही भारी भरकम, ठीक है।
तो इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। I hope आपको ये वीडियो।